हेलो हेलो जी, मैं हूं Conversion पांडे, आप देख रहे हैं freeradicalclasses। आज करेंगे एक नया Conversion. आइए जल्दी से देखते हैं आज का Conversion. Nitromethane से dimethylamine, ये हमारा आज का टास्क है। और आप देख रहे हैं यहाँ पर nitro और मीथेन को एक साथ, जबकि यहाँ देख रहे हैं dimethylamine को। दोनों में कोई सिमिलरिटी नहीं है, दोनों बिल्कुल अलग-अलग ग्रुप लेके बैठे हुए हैं। इसका मतलब ये Conversion थोड़ा सा डिफरेंट होने वाला है। आइए इस Conversion को ध्यान से समझते हैं, बढ़िया Conversion है। तो nitro का मतलब हो गया NO2 और मीथेन जुड़ा है, इसका मतलब इसके आगे लगा है CH3, मतलब मीथेन में से एक एच हटा देंगे, उस पर nitro लगा देंगे तो मतलब बन जाएगा क्या अपना nitromethane. अब nitromethane से बनाना क्या है आपको dimethylamine. अब डाई मिथाइल मतलब एन पर दो अलग-अलग मिथाइल लगे हुए हैं। अब ये मिथाइल आपस में जुड़े क्यों नहीं है? देखो अगर जुड़ जाते तो नाम मिथाइल बन जाता, अलग-अलग हुए तभी तो नाम मिथाइल है। तो पता चल गया कि ये डाई मिथाइल है। अब ये क्या है, एक सेकेंडरी amine है। ये क्या है, सेकेंडरी amine है, सही है ना। और जब भी सेकेंडरी amine बनाने की बात आती है तो सबसे आसान तरीका जो है, आसान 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 तरीका तरीका वो क्या है, आप क्या करा दो, अमोनोलिसिस करा दो, अमोनोलिसिस, सॉरी अमोनोलिसिस करा दो, इससे बन जाता है, ठीक है ना। किसकी प्राइमरी का अमोनोलिसिस कराओ तो क्या बन जाता है, सेकेंडरी amine बन जाता है। ये आसान तरीका होता है, इसके बारे में इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या दिया, nitro दिया हुआ है। अब nitro देखो, यहाँ nitro से क्या बन रहा है, amine बन रहा है। यहाँ क्या बन रहा है, amine बन रहा है। अब nitro से amine पे जाना है, मतलब कि ये reduction है, नंबर ऑफ ऑक्सीजन घट गए हैं और एच से बॉन्डिंग बढ़ी है, ठीक है ना, या लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव से बॉन्डिंग बढ़ी है, तो इसको क्या कहते हैं हम लोग, reduction कहते हैं। तो यहाँ reduction कराना है। दूसरा, यहाँ पर एक मिथाइल ग्रुप दे रखा है और आपको इधर दो लाने हैं, मतलब नंबर ऑफ methyl ग्रुप को क्या करना है, इन्हेंस करना, बढ़ाना है। यहाँ एक है और आपको यहाँ क्या करना है, दो बनाने हैं। इसका मतलब यहाँ पे कहीं ना कहीं अपग्रेडेशन होने वाला है। अब ये अपग्रेडेशन कैसे होगा कि दो अलग-अलग जगह कार्बन को जोड़ना है, तो इसका मतलब ये नॉर्मल तरीके वाला अपग्रेडेशन तो नहीं हो सकता जैसे हम पहले कराते हुए आए हैं, हम KCN डाल देते हैं, वैसे तो अपग्रेडेशन नहीं हो सकता क्योंकि उसमें तो सीधे चेन जुड़ जाती थी, यहाँ पे ऐसा मुश्किल है। अब हमने समझ लिया कि हमें reduction कराना है, तो एक बात तो समझ में आ गई, reduction कराना है amine लाने के लिए, तो पहले हम वहीं से शुरुआत करेंगे reduction कराने से। सबसे पहले हम क्या लिख लेते हैं अपना स्ट्रक्चर फिर से nitromethane का, तो हमने लिख दिया। अच्छा एक चीज़ और, nitromethane कैसा एक लीगेंट है, ये एक लीगेंट भी है। अगर आप 12th class में पढ़ रहे हैं और आप कोऑर्डिनेशन पढ़ चुके हैं तो आप जानते हैं ये क्या है, एक लीगेंट है। अब लीगेंट या आप कह लो न्यूक्लियोफाइल, तो इसको आप कैसा न्यूक्लियोफाइल या लीगेंट बोलते हो, ये एक एम बी बी डेंटेड ठीक है ना, लीगेंट है, एम्बिडेंटेड लीगेंट है या एम्बिडेंटेड न्यूक्लियोफाइल है। ओके, अब ये दो तरीके से जुड़ सकता है, या तो ये एन से बॉन्ड बनाएगा, ठीक है ना, इस तरह से जब एन से बनाएगा, या ये कैसे बनाएगा, ओ से बॉन्ड बनाएगा, उस वक्त ये इस तरह से होगा कुछ बॉन्डिंग, सही है ना। आपको मुझे बताना है कमेंट करके, ये तो हो गया nitro, ये वाला तो अपना क्या है, nitro है, ये कौन सी चीज़ कहलाएगी, सोचो और इसे कमेंट करके बताओ मुझे फटाफट से। जब ये ओ से बॉन्डिंग करेगा तो इसे क्या कहते हैं या इसके कंपाउंड को क्या कहते हैं, कुछ भी बता सकते हो, जो ढूंढ के बता सकते हो, बताओ मुझे कमेंट में फटाफट से। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपने लिया हुआ है क्या चीज़, फिर से nitromethane, वापस आते हैं अपनी बात पर और इसका reduction कराते हैं। अब nitro का reduction कराने के लिए सबसे सही reduction क्या है, आप एस एन लो, ठीक है ना, एस एन को डालो किसके संग, एच सी एल के संग, और ये कराएगा reduction बढ़िया वाला, और आपका nitro किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, बिल्कुल आसानी से amine में कन्वर्ट हो जाएगा। तो आधा काम तो हो गया, क्या आ गया प्राइमरी amine. और हमने कहा भी था ऊपर कि सेकेंडरी amine बनाने का सरल तरीका क्या है, आप उससे क्या कर लो, आप उससे फटाफट से क्या कर लो, प्राइमरी amine से बना लो। तो ये आ भी गया आपका क्या, प्राइमरी amine. कैसे मतलब प्राइमरी amine है, दो एच लगे हैं तो प्राइमरी amine है, तीन होते तो अमोनिया होता, एक रह जाता तो सेकेंडरी होता, एक भी नहीं रहता तो टर्शरी होता। तो यहाँ पे क्या आ गया, प्राइमरी amine आ गया। इसका नाम क्या हो जाएगा, तो अब ये बहुत बार देख चुके हो पुरानी वीडियोस में, तो इसका नाम हो जाएगा मिथेनामाइन। अब मिथेनामाइन से आपको क्या बनाना है, dimethylamine बनाना है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे सबसे सिंपल तरीका जो है वो आप क्या करो, आप यहाँ पे डालो अपना प्यारा सा एल्काइल हैलाइड जो आपको ऐड कराना है, ठीक है ना, और साथ में बेसिक रखो मीडियम को। तो आपको क्या डायरेक्ट देखने मिलेगा, आपको एक एच रिप्लेस होता दिखाई देगा इन द product, और आपका फट से वही आंसर आ जाएगा जो आप चाहते हो, बिल्कुल वही। मैंने बीच का मैकेनिज्म नहीं दिखाया, डायरेक्ट product दिखाया हुआ है। ओके, अब यहाँ एक बात समझना, ये product बन तो जाएगा जो हमें चाहिए, बिल्कुल यही बन गया जो हमें चाहिए था, ठीक है ना। ओके, यही हमें चाहिए था, बन गया हमारा product. ओके, पर ये तरीका बेहतर नहीं है, मतलब मैं इस तरीके को हल्का सा कट कर दे रहा हूँ। कट करने का मतलब ये गलत एकदम नहीं गलत है, लेकिन इसमें डिसएडवांटेज छुपा हुआ है। क्या चीज़ इसको बोलते हैं, क्या इस reaction को ये बोल दी जाती है, मैंने ऊपर बताया नाम इसका, इसको कहते हैं अमोनोलिसिस। अब यहाँ करानी क्यों नहीं है वो समझो। अमोनोलिसिस का डिसएडवांटेज क्या होता है, इसमें mixture of primary, secondary, tertiary और क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट बन जाते हैं। मतलब इसमें आपके amine सब बन जाएंगे, क्यों, लगातार ये बार बार एच को रिप्लेस करता रहेगा और वहाँ सी एच थ्री आता जाएगा जब तक वो टर्शरी क्वाटरनरी नहीं बन जाता। तो इसमें आपको सेकेंडरी ही मिलेगा अकेले, ये संभव नहीं है, यहाँ पे आपको मल्टीपल product मिलेंगे। That is why इसको Conversion में या इन रेगुलर इसको अवॉइड करा जाता है। अब मुझे पता लग गया कि इस reaction में जाना हमारे लिए रियल लाइफ में बेकार है, तो हम उधर नहीं जाएंगे। अगर आपको ध्यान ना आए तो अब ये Conversion लिख सकते हो, but it is not a good conversion. फिर हमें क्या करना पड़ेगा, अब दूसरा तरीका क्या बनता है कि आप नाइट्रोजन के इस तरफ एच हटा के सी ले आओ, बस में क्या हटा के, एच हटा के सी ले आओ। मतलब अगर यहाँ देखोगे ध्यान से तो एन सी बनाना है, जबकि हम सी एन लगाना जानते थे, तो एन सी मतलब हो गया isocyanide बना दो, तो isocyanide आपको बनाना है। अब isocyanide बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, बिल्कुल सही आप जानते हो reaction का नाम, एक ही reaction आपके हाथ में है, वो कौन सी है, कार्बाइल, ठीक है ना, amine टेस्ट वाली reaction, carbylamine test करा दो। उसमें क्या होता है, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपल chloroform अपनी डालनी होती है, ठीक है ना, सॉरी chloroform आपको डालनी होती है, और साथ में मीडियम कैसा होता है, आपका बेसिक मीडियम होता है। तो chloroform विद क्या चीज़, बेसिक मीडियम KOH डालकर, और इसे आप हीट करते हो तो आपका क्या बन जाता है, आपका बन जाता है बिल्कुल सही isocyanide, ठीक है ना, क्या बन जाएगा आपका, isocyanide बन जाता है, ठीक है, ये बन गया आपका isocyanide. अब यहाँ एक बात और आपको बता रहा हूँ, देखो ये Conversion नंबर 40 है, और आप अगर 20 वाला चेक करोगे ना तो उसमें भी शायद आपने यही reaction, मुझे यहाँ तक याद है नंबर 20 है जहाँ पर आपने carbylamine reaction को यूज़ किया था, ठीक है ना, आ, मतलब 99% I am sure कि वो 20 है, एक आध परसेंट 19 वाला भी हो सकता है, नंबर थोड़ा बहुत ध्यान नहीं रहते हैं। और उसमें भी आपने carbylamine test देखा हुआ है, 19 20 है, ये बात तो कंफर्म है, एक बार उसको चेक करिएगा, वहाँ पर भी carbylamine test ही हमने करा है। और अब देखो 40 पे आया, डबल जस्ट पे आ रहा है ना carbylamine की दूसरी reaction. तो अब इस reaction में हम क्या करेंगे फर्दर, अगर इसके ऊपर हम सिर्फ reduction करा दें, क्योंकि अगर हम क्या चीज़ nitro का reduction करा सकते हैं, साइनाइड का reduction करा सकते हैं, तो isocyanide का reduction भी हो जाएगा। अगर हम isocyanide का reduction करा देंगे यहाँ तो क्या बनेगा, आओ चेक करते हैं। Reduction कैसे कराएंगे, वही सिंपल तरीका, अपना सिंपल सा क्या डाल दो, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड डाल दो, कुछ ना समझ में आया, सबसे स्ट्रॉन्ग वाला तो अपना यही वाला ना, इसको डाल दिया लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, और आपका क्या हो जाएगा, डायरेक्ट आपका नाइट्रोजन रिड्यूस जाएगा, वाई वन टूट जाएगा, और सॉरी नाइट्रोजन क्यों रिड्यूस होगा, नाइट्रोजन तो पहले से सी से इलेक्ट्रॉन खराब होगा, मतलब मेन तो कार्बन रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है ना, कार्बन की आफत आई हुई थी तो अपना रिड्यूस हो गया, और यहाँ पे क्या बन जाएगा, ये बन गया आपका क्या चीज़, डाई मिथाइल, दोनों तरफ मिथाइल है, dimethylamine बन गया, बोलो बात सुन में ही, तो आपका dimethylamine आपका डिजायर product बन गया। तो आपने क्या लिया था स्टार्टिंग में, आपने लिया था nitromethane, और nitromethane से आपने उसका reduction कराया, आपने प्राइमरी amine बनाया जिसे आपने मिथेनामाइन कहा, उस पर आप अमोनोलिसिस भी करा सकते थे, पर वो मेथड कैसा है, वो मेथड ज़्यादा अच्छा नहीं था, तो आपने उसको क्या करा, कैंसिल आउट कर दिया। फिर आपने carbylamine test कराया, जो कि क्या होता है, chloroform और KOH को हीट करते हुए आप यूज़ करिए तो उसको आपको फाउल स्मेल आती है ना, इसमें से फाउल स्मेल, अगर याद करेंगे आप इस टेस्ट को तो फॉल स्मेल आती है, गंदी स्मेल आती है। तो फॉल स्मेल मतलब होता है साइनाइड ग्रुप प्रेजेंट है। ये किसकी प्रेजेंस को दिखाता है कि cyanide, sorry isocyanide, very sorry isocyanide जो है वो प्रेजेंट है, उसकी स्मेल बताता है। तो अगर आपका isocyanide बना हुआ है तो आप क्या कह दोगे कि हाँ भाई ये हमारा प्रोडक्ट बन गया है जो हमें डिज़ायर था, या कह लो कि कंफर्म हो जाएगा कि हाँ डब्बे में प्राइमरी amine था, ठीक है ना। अगर आप chloroform KOH डालो, प्राइमरी amine को हीट करो तो उसमें फाउल स्मेल आने लगी, गंदी स्मेल आने लगी, तो आप क्या बोलोगे isocyanide बन गया है, ठीक है ना। उसके बाद हमने क्या करा, उस पर लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड डाला। इसको हम लोग क्या कहेंगे, यहाँ पे क्या हुआ है, तो यहाँ पर आपने कराया फिर से reduction. तो ये स्टेप कैसा है, इसको बोलेंगे reduction. तो यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ फिर से reduction. लास्ट reaction में भी आखिरी स्टेप reduction ही था, यहाँ भी reduction reaction ही हुई है। और यहाँ पे तो पहला स्टेप, ये वाला भी स्टेप कैसा था, मैं यहाँ पे कहीं जगह है हल्का सा ऐसे कर देते हैं, ऐसे ओवरलैप हो जाएगा थोड़ा सा, अच्छा नहीं लगता, फिर भी क्या मजबूरी है। तो ये भी क्या है, reduction स्टेप था, पहले भी reduction, आखिरी में भी reduction, ठीक है ना, reduction reaction हुई, तो reduction reaction हुई, फिर carbylamine test हुआ, और फिर क्या हुआ, फिर से reduction हुआ, आपका प्रोडक्ट आपको मिल गया। तो आपने आज क्या बनाया, nitromethane से dimethylamine बनाया। ये था हमारा आज का Conversion. आई होप आपको समझ में आ गया होगा। और आपने अमोनोलिसिस के बारे में एक बात जानी कि इसे यूज़ नहीं करना चाहिए, उससे बचना चाहिए, क्योंकि वो मल्टीपल प्रोडक्ट फॉर्म करती है। अब आपको एक फैक्ट बताता हूँ मैं। आ, ये आपका कंपाउंड जो था, ये वाला जिसको आपने बोला था ये isocyanide है, तो इस कंपाउंड का अगर नाम लिखेंगे तो इसके आगे क्या लिखा हुआ है, methyl, तो इसका नाम हो जाएगा methyl, और फिर लगा साथ में isocyanide, तो इसका नाम हो गया methyl isocyanide. अच्छा पता है, जब ये methyl isocyanide जो होता है वो ओजोन से रिएक्ट करता है, मतलब O three से रिएक्ट करता है, तो ये बनाता है methyl और आइसोसाइनेट बना लेता है। और इसको आप क्या बोलते हो, इसको बोलते हो एम आई सी, ठीक है ना, एम आई सी इसको बोला जाता है। और यही जब थर्ड ऑफ दिसंबर आपका 1984 में ये अप्रॉक्स 40 टन जो थी वो एक पेस्टिसाइड प्लांट भोपाल में जो था ना, आपका एक पेस्टिसाइड का प्लांट था, कहाँ पे मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, वो था भोपाल में, ठीक है ना, भोपाल, ओके। तो वहाँ से ये लीक हो गई थी, आपने सुना होगा शायद पहले कभी, ठीक है ना, ट्रेजेडी इन भोपाल करके ऐसे न्यूज़ आपने सुनी होगी कभी ना कभी। तो इसमें अप्रॉक्स 4000 लोग, ठीक, कितने लोग, 4000 लोग, उनकी क्या हो गई थी, डेथ हो गई थी लीक की वजह से। और बहुत सारे लोग तो इसमें, मतलब बहुत सारे लोग जो थे वो कुछ दिनों बाद मर गए, ठीक है ना। ये तो, ये जो 4000 लोग तो ये तो एकदम, अ, तुरंत सडन इनकी डेथ हो गई थी। तो ये बहुत ही ख़तरनाक गैस है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। और वो कैसे बनती है, methyl isocyanide से बनती है जब वो ओजोन से reaction करती है। तो जाते जाते मेरे सवाल का जवाब देते हुए जाइएगा और भोपाल ट्रेजेडी के बारे में और पढ़िएगा, ठीक है। रिसेंटली इसके ऊपर शायद कोई वेब सीरीज़ भी आई है, उसको भी आप देख सकते हैं फॉर रेफरेंस।
आज का सवाल आपसे क्या है, आज आपसे मैं पूछना चाहता हूँ कि why amines are basic in nature. आज आपको मुझे बेसिक पॉइंट्स में समझाना है कि अमाइंस बेसिक क्यों होते हैं। आप जल्दी से लिख डालो अपना आंसर कमेंट बॉक्स में, और मैं देखना चाहता हूँ किसके सबसे अच्छे आंसर्स हैं, कौन बढ़िया से स्टडी करता है, कौन बढ़िया से उनको लिख सकता है। आप क्लासेस में जुड़े रहिए, ऐसे ही Conversion पांडे आपके लिए बहुत सारे Conversions और डिफरेंट डिफरेंट वीडियो लेके आता रहेगा और नई सीरीजेज भी शुरुआत करने की कोशिश करेंगे। Thank you so much for your love and support. Tata, bye bye.